हेलो दोस्तों, मैं अभिषेक चंद्रा CHANDRA IAS के यूट्यूब चैनल पे आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। आप सब बड़े ही जज्बात के साथ लग जाइए, क्योंकि UP-SPECIAL से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन हैं यहाँ के अलावा कहीं से कुछ नहीं आना है। जितनी चीजें आपको यहाँ से दी जाएंगी केवल आपको उतना पढ़ना है। यदि आपने इतनी सारी चीजें तैयार कर लिया तो इसके अलावा आपको UP-SPECIAL कहीं से कुछ भी पढ़ने की जरूरत नहीं है। जैसा कि आपके बोर्ड पे दिखाई दे रहा है, UPP में अब तक पूछे गए सभी प्रश्न। देखिए यहाँ पे लिखा गया है, सबसे पहला लिखा गया है, सबसे पहला जो है UP पुलिस कांस्टेबल 27 जनवरी 2019 1st शिफ्ट में 9 क्वेश्चन आए थे। उसके बाद लिखा गया है UP पुलिस कांस्टेबल 27 जनवरी 2019 सेकंड शिफ्ट, सेकंड शिफ्ट में जो है 8 क्वेश्चन आए थे। UP पुलिस कांस्टेबल 28 January 2019 1st शिफ्ट 8 क्वेश्चन और UP पुलिस कांस्टेबल 28 जनवरी 2019 2nd शिफ्ट, अ, 7 क्वेश्चन। UP पुलिस कांस्टेबल 18 June 2018 1st शिफ्ट में 10 क्वेश्चन यहां से आए थे। UPP कांस्टेबल 18 June 2018, अ, 2nd शिफ्ट में 10 क्वेश्चन आए थे। आगे यहाँ पे भी लिखा गया है UP पुलिस कांस्टेबल 19 June 2018 1st शिफ्ट में 19 क्वेश्चन। UPP कांस्टेबल 19 जून उन्नीस सौ अट्ठारह, अ, सॉरी, 2018 2nd शिफ्ट में 9 क्वेश्चन आए थे। UP पुलिस कांस्टेबल री एग्जाम जब दोबारा पेपर हुआ था प-, 25 अक्टूबर 2018 को, तो इसमें से 7 क्वेश्चन आए थे। UP पुलिस कांस्टेबल री एग्जाम 26 अक्टूबर 2018 फर्स्ट पारी में 9 क्वेश्चन यहां से आए थे। उत्तर प्रदेश पुलिस कांस्टेबल री एग्जाम, अ, 26 अक्टूबर 2018 सेकंड पारी में 8 question. UP police jail warder fireman constable paper. तो मैं आपको बताना चाहूंगा यहाँ पे जितने भी हमारे रिपीटेड क्वेश्चन UP-SPECIAL से रहे, अ, थे वो सारी चीजें आपको यहीं से मिलने वाला है। इसके अलावा यदि आपने इन सब चीजों को तैयार कर लिया तो UP-SPECIAL में इससे ज्यादा कहीं से कुछ नहीं पढ़ना है। चलिए हम आगे चलते हैं। दोस्तों आज मैं आपको बताना चाहता हूं, हमारे यहाँ की एक छात्रा इशरत जहां, इन्होंने जिस तरीके से बताया, आप लोग इनका वीडियो देखिएगा, और इन्होंने पर्सनल भी मुझे बताया, जब ये कोर्स कर रहे थे इनके पास फीस नहीं हुआ करता था, तो इनके माताजी ने इनके माताजी ने इनके लिए जेवर बेच के फीस जमा किया था। उसके बाद इन्होंने अपने माता से प्रेरणा लेके पढ़ा, पढ़ने के बाद देखिए सफल हो गई हैं। तो ये जो इशरत जहां जी हैं सफल, देखिए जो हमारी सफलता की उड़ान पहली बार में, मीन्स जो हमारी सफलता की उड़ान है, इसमें जितने भी सिलेक्टेड बच्चे हैं सबको जो रखा जाता है। यहाँ पे इन्होंने पहली बार में जो है केबीएस परीक्षा पास किया है, और ये अपने परिवार में, परिवार ही नहीं कह सकते हैं आप, ये अपने पूरे गांव में, अपने पूरे उस मोहल्ले में, अपने कुछ पूरे उस एरिया में लड़कियों में सबसे पहली सिलेक्शन लेने वाली हैं। कौन? इशरत जहां। और ये, अ, जैसा कि मैंने आपको बताया भी होगा उस वीडियो में, सिद्धार्थनगर के रहने वाली हैं। इन लोगों के कास्ट में क्या होता है, लड़कियों को पढ़ाने के लिए बहुत ज़्यादा बढ़ावा नहीं दिया जाता, जैसा कि इन्होंने आपको बताया भी है। और अ, ये जो है लगातार जो है 2020 में CHANDRA IAS में इन्होंने एडमिशन लिया था, रेगुलर ये क्लास करती रही। फाइनल एग्जाम इन्होंने केबीएस पीआरटी गवर्नमेंट जॉब इन्होंने फाइनल किया और इनकी जो पोस्टिंग है कोलकाता में हो गई।
और ये फाइनल सिलेक्शन इनका रहा। चलिए अगले क्वेश्चन पे हम आते अगले क्वेश्चन पे हम आते हैं। यहाँ पे लिखा गया है, आप लोग सबसे पहले यहाँ पे क्या करेंगे, कमेंट करके बताएंगे कि क्वेश्चन जो लिखा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा भारत का सबसे पुराना सार्वजनिक क्षेत्र का बैंक है। चलिए आप लोग इसमें कमेंट करके बताएंगे। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और ये रिपीटेड क्वेश्चन है, आने वाले पेपर में आपसे पूछा भी जाएगा, जा नहीं सकता है, पूछा जाएगा। तो इसमें लिखा गया निम्नलिखित में से कौन सा भारत का सबसे पुराना सार्वजनिक क्षेत्र का बैंक है। ऑप्शन नंबर वन दिया है bank of India, option number two दिया गया है bank of Baroda, option number three दिया गया है इलाहाबाद बैंक और फोर दिया गया है यूको बैंक। तो इसमें जो हमारा ऑप्शन होगा वो ऑप्शन होगा थर्ड मीन्स इलाहाबाद बैंक। क्या होगा? इलाहाबाद बैंक। अगले क्वेश्चन पे हम आते हैं, यहाँ पे लिखा गया है, देखिए ये जो इलाहाबाद है, इलाहाबाद बैंक है, मुख्यालय कोलकाता भारत में है। ये जो है अठारह सौ पैंसठ में इलाहाबाद में स्थापित है और उन्नीस सौ उनहत्तर में भारत सरकार द्वारा राष्ट्रीयकृत किया गया था। क्या किया गया था? राष्ट्रीयकृत किया गया था। चलिए अगले क्वेश्चन पे हम आते हैं। यहाँ पे लिखा गया है उत्तर प्रदेश के किस जिले को पीतल का नगरी के नाम से जाना जाता है। दोस्तों बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, आप लोग देखिएगा। यहाँ पे लिखा गया है कि उत्तर प्रदेश के किस जिले को पीतल नगरी के नाम से भी जाना जाता है। चलिए आप लोग कमेंट करके बताएंगे कि इसमें जो हमारा आंसर होगा कौन सा होगा। पहला जो दिया गया है गथेपुर, फिर लिखा गया है मुजफ्फरनगर, थर्ड लिखा गया है मिर्जापुर और चौथा जो लिखा गया है मुरादाबाद। चलिए इसमें कमेंट करके बताएंगे कि इसमें जो हमारा आंसर होगा कौन सा सही होगा। तो इसमें जो हमारा आंसर सही होगा क्या होगा? मुरादाबाद। क्या होगा? मुरादाबाद। चलिए हम अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। आप लोग ये जितनी भी चीजें पढ़ाई जाती हैं बहुत ही शिद्दत से पढ़िएगा, ये सारे क्वेश्चन आपके पेपर में आने हैं। यहाँ पे लिखा गया है देखिएगा, 22 जुलाई 2014 को उत्तर प्रदेश के राज्यपाल के रूप में किसने शपथ ली थी। क्वेश्चन जो दिया गया है 22 जुलाई 2014 को उत्तर प्रदेश के राज्यपाल के रूप में किसने शपथ ली थी। आप लोग इसमें जो है कमेंट करके बताएंगे कि हमारा आंसर कौन सा सही होगा। तो इसमें पहला ऑप्शन जो दिया गया है सूर्य प्रताप शाही, दूसरा दिया गया है ब्रिजेश पाठक, तीसरा दिया गया है राम नाइक और चौथा दिया गया है आशुतोष टंडन। चलिए आप लोग इसमें कमेंट करके बताएंगे कि जो हमारा आंसर होगा वो कौन सा सही होगा। तो इसमें जो हमारा आंसर सही होगा ऑप्शन नंबर क्या सही होगा, थ्री। क्या नाम होगा? राम नाइक। चलिए अगला जो क्वेश्चन है आप लोग ध्यान से देखिएगा। उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती और प्रोन्नत बोर्ड द्वारा कांस्टेबल सिविल पुलिस की भर्ती के लिए शारीरिक परीक्षा शारीरिक क्षमता परीक्षा में पुलिस उम्मीदवारों को दौड़ना आवश्यक है। क्वेश्चन जो पूछा गया है आप लोग ध्यान दीजिएगा और ये आप लोगों के लिए बहुत ही जरूरी है। उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती और प्रोन्नत बोर्ड द्वारा कांस्टेबल सिविल पुलिस की भर्ती के लिए शारीरिक क्षमता परीक्षा में पुरुष उम्मीदवार को कितना दौड़ना आवश्यक है। चलिए आप लोग कमेंट करके बताएंगे इसमें जो कितना दौड़ना आवश्यक है। पहला जो ऑप्शन दिया गया पच्चीस मिनट, पच्चीस मिनट में चार दस मिनट किमी, दूसरा दिया गया है 25 मिनट में 3.8 किमी, तीसरा दिया गया 35 मिनट में 4.8 किमी और फोर्थ जो दिया गया है 35 मिनट में 3.8 किमी। इसमें आप लोग कमेंट करके बताएंगे हमारा आंसर कौन सा सही होगा। मुझे उम्मीद है सभी लोगों को पता है, क्योंकि आप लोग यूपीपी का फॉर्म डाले हैं, यूपीपी की तैयारी कर रहे हैं, तो आपको ये भी पता है कि कितने मिनट में कितनी दूरी मुझे तय करनी है। तो इसमें जो हमारा क्वेश्चन होगा फर्स्ट होगा 25 मिनट में 4.8 किलोमीटर आपको क्या करना है, दौड़ना है। चलिए अगले क्वेश्चन पे हम आते हैं। अगला जो क्वेश्चन हमारा यहाँ पे दिया गया है, भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान कानपुर ने कार्यालय स्थापित किया है जिसमें पूर्व छात्र संजीव खोलसा को संस्थान के विदेशी ब्रांड एम्बेसडर के रूप में नामित किया गया है। चलिए इसमें आप लोग कमेंट करके बताएंगे जो हमारा आंसर होगा कौन सा सही होगा। पहला आंसर जो दिया गया है दुबई, दूसरा दिया गया है लंदन, तीसरा दिया गया है सिंगापुर और चौथा दिया गया है न्यूयॉर्क। तो इसमें जो ऑप्शन नंबर हमारा सही होगा वो क्या होगा, न्यूयॉर्क होगा। चलिए दोस्तों हम अगले क्वेश्चन पे आते हैं। आप लोग ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे लिखा गया है अगला जो क्वेश्चन, ध्यान दीजिएगा क्वेश्चन नंबर सिक्स, हिंदू कथा के अनुसार रामायण महाकाव्य के दिव्य राजा राम ने की राजधानी अयोध्या में शासन किया था। देखिए आप लोग थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, राम मंदिर भी बनने वाला है और राम मंदिर से रिलेटेड क्वेश्चन भी है। यहाँ पे क्वेश्चन जो दिया गया है आप लोग ध्यान दीजिएगा, लिखा गया है हिंदू कथा के अनुसार रामायण भारत रामायण महाकाव्य के दिव्य राजा राम ने स्थापना अयोध्या में शासन किया था। तो कौन किया था? तो यहाँ पर लिखा गया है हस्तिनापुर, दूसरा लिखा गया कुरु, तीसरा लिखी गया तीसरा लिखा गया कलिंग और चौथा लिखा गया है कौशल। तो इसमें जो होगा हमारा आंसर नंबर फोर सही होगा। क्या होगा? कौशल होगा, कौशल होगा। ठीक है, तो आंसर नंबर फोर इसमें सही होगा। चलिए हम अगले क्वेश्चन पे आते हैं। आप लोग ध्यान दीजिएगा, कौन सा कथक घराना नृत्य रूप के आध्यात्मिक पहलुओं पर आधारित ध्यान केंद्रित करता है? क्वेश्चन जो दिया गया है आप लोग ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे लिखा है कौन सा कथक घराना नृत्य रूप के आध्यात्मिक पहलुओं पर अधिक ध्यान केंद्रित करता है। तो यहाँ पे जो ऑप्शन दिया गया फर्स्ट जयपुर, दूसरा दिया गया है बनारस, तीसरा दिया गया है लखनऊ और चौथा दिया गया है बरेली। तो इसमें जो आंसर हमारा होगा लखनऊ। क्या होगा आंसर? लखनऊ होगा। मीन्स आंसर नंबर थ्री हमारा क्या होगा इसमें सही होगा। चलिए अगले क्वेश्चन पे हम आते हैं। यहाँ पे लिखा गया है फिरोजाबाद 200 से अधिक वर्षों से कर रहा है। फिरोजाबाद जो है 200 से अधिक वर्षों से क्या कर रहा है? चलिए इसमें ऑप्शन दिया गया है चिकन करी, चिकनकारी लिखा गया, चिकन करी दूसरी चीज होती है, तो यहाँ पर लिखा गया है चिकनकारी। सेकंड दिया गया है कांच की चूड़ियों, थर्ड दिया गया है पीतल के ताले और फोर्थ दिया गया है जरदोजी की कढ़ाई। तो इसमें जो ऑप्शन हमारा सही होगा वो होगा कांच की चूड़ियां। चलिए अगले ऑप्शन पे हम आते हैं, मीन्स अगले क्वेश्चन पे हम आते हैं। आप लोग ध्यान दीजिएगा, लिखा गया है क्वेश्चन नंबर नाइन में सोलह से अट्ठावन में बहादुरपुर की लड़ाई में शाहजहां के दूसरे बेटे शाह शुजा को शाहजहां के पोते ने हराया था। क्या लिखा गया है? उन्नीस, देखिएगा क्वेश्चन थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। क्वेश्चन जो लिखा गया है सोलह से अट्ठावन में बहादुरपुर की लड़ाई में, क्या लिखा गया है? बहादुरपुर की लड़ाई में शाहजहां के दूसरे बेटे शाह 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 शुजा को शाहजहां के पोते ने क्या किया था? हराया था। पहला ऑप्शन जो दिया गया है मुराद बख्श, सुलेमान शिकोह, तीसरा दिया गया है आलम शाह और चौथा जो दिया गया है बहादुर शाह। तो इसमें जो हमारा ऑप्शन होगा कौन सा होगा? सेकंड मतलब टू होगा, सुलेमान शिकोह ने हराया था। चलिए अगले क्वेश्चन पे हम आते, देखिए यहाँ पे डिस्क्राइब करके भी बता दिया गया, लिखा गया है बहादुरपुर की लड़ाई 24 फरवरी सोलह सौ अट्ठावन को लड़ी गई थी। आपसे क्वेश्चन एक और पूछा जा सकता है कि बहादुरपुर की जो लड़ाई थी कब लड़ी गई थी, तो आप बताएंगे 24 फरवरी सोलह सौ अट्ठावन को लड़ी गई थी। उसके बाद यहाँ पे यह युद्ध भारत के मुगल सम्राट शाहजहां के बेटे के बीच उत्तराधिकारी की लड़ाई तय करने में सहायक था। जब शाहजहां बीमार पड़ा, उसके चार पुत्रों, उसके कितने पुत्र थे? चार पुत्र थे, दारा शिकोह, शाह शुजा, औरंगजेब और मुराद बख्श सत्ता के लिए लड़ने लगे। मीन्स वो क्या किए, आपस में भी लड़ना शुरू कर दिए। यहाँ पे लिखा गया है दारा शिकोह के पुत्र सुलेमान शिकोह ने उत्तर प्रदेश के वाराणसी के उत्तर पूर्व में आठ किमी दूर बहादुरपुर में शाह शुजा को हराया। चलिए अगला जो क्वेश्चन होगा आप ध्यान दीजिएगा, इसमें लिखा गया है मदन मोहन मालवीय प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय में स्थित है। यहाँ पे लिखा गया है, देखिए ये क्वेश्चन बताया गया 27 जनवरी 2019 शिफ्ट टू में पूछा गया था। तो पहला जो ऑप्शन दिया गया है गोरखपुर, दूसरा दिया गया हस्तिनापुर, तीसरा दिया गया आजमगढ़, चौथा दिया गया है मऊ। तो ये जो हमारा इसका ऑप्शन जो हमारा सही होगा गोरखपुर होगा। और कब स्थापित हुआ था? उन्नीस सौ बासठ में। चलिए अगला जो क्वेश्चन हमारा है, उत्तर प्रदेश पुलिस का प्रतीक कौन सा जीव है? दोस्तों इस पर जरूर ध्यान दीजिएगा और मुझे लगता है कि आप सभी लोगों को पता होगा, लेकिन कुछ चीजें ऐसी होती है ना जो हम लोग प्रॉपर वे में देखते हैं उसके बारे में बिल्कुल नहीं पता होता है। तो यहाँ पे लिखा गया उत्तर प्रदेश पुलिस का प्रतीक कौन सा जीव है। आप लोग उत्तर प्रदेश पुलिस का परीक्षा देने जा रहे हैं और उसमें सिलेक्शन लेने जा रहे हैं तो आपको ये क्वेश्चन जरूर पता होना चाहिए और ये पूछा भी जा सकता है कि उत्तर प्रदेश पुलिस का प्रतीक कौन सा जीव होता है। मछली, चील, मोर, गैड़ा। तो इसमें जो हमारा प्रतीक होता है क्या होता है? मछली होता है। और ये जो पूछा गया था 27 जनवरी 2019 वाले पेपर में। चलिए अगले क्वेश्चन पे हम आते हैं। यहाँ पे लिखा गया है लोकसभा में उत्तर प्रदेश की सीटें शामिल हैं। ये क्वेश्चन जो आपसे पूछा गया 27 जनवरी 2019 शिफ्ट टू में पूछा गया था। क्वेश्चन जो लिखा गया आप लोग थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। उत्तर प्रदेश लोकसभा में उत्तर प्रदेश की सीटें शामिल हैं। कितनी सीटें शामिल होती हैं? जैसा कि आपको ये पता भी होगा, पहला लिखा गया साठ, दूसरा लिखा गया सत्तर, तीसरा लिखा गया अस्सी और चौथा लिखा गया नब्बे। तो इसमें जो सीटें हमारी शामिल होती कितनी होती हैं? अस्सी। मीन्स आंसर नंबर थ्री हमारा सही होगा। चलिए अगला क्वेश्चन जो हमारा होगा, यहाँ पर देखिए फिर लिखा होता है यूपी विधानसभा की जो सीटें होती हैं कितनी होती है? 403 सीट होती है। यूपी राज्यसभा कितना होता है? 31 मतलब 31 होता है। अब इसमें एक चीज आपको ध्यान देना होगा, यूपी विधानसभा 100, नौ क्या होता है? इलेक्टेड, प्लस 10 क्या होता है? नॉमिनेटेड होते हैं। क्या होते हैं? नॉमिनेटेड होते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। चलिए ये तो ये जो क्वेश्चन है आपका बस रिसेंटली आने वाला ही है। जैसा कि आपको पता होगा ये कौन सा महीना चल रहा है? माघ महीना चल रहा है ना। ये जो हमारा जनवरी होता है, जनवरी महीने को हम हिंदी में क्या कहते हैं? माघ। यहां पर लिखा है माघ मेला किस दिन शुरू होता है? ये जो क्वेश्चन पूछा गया था 27 जनवरी 2019 में शिफ्ट नंबर टू में पूछा गया था। कब पूछा गया था? देखिए यहाँ पे लिखा भी गया 27 जनवरी 2019 शिफ्ट टू में। दोस्तों इस चीज मैं आपको बताऊंगा ना, रिपीटेड क्वेश्चन पे ज्यादा जो है ध्यान दीजिएगा। इसके पहले एक पेपर हुआ था सीटेट का, जिसमें क्या हुआ था, जो अगली बार का पेपर था उससे रिलेटेड लगभग 80 परसेंट क्वेश्चन आ गए थे। तो आप लोग जितने भी हमारे प्रीवियस ईयर के पेपर हैं उस पर बहुत ज्यादा ध्यान देंगे। यहाँ पे लिखा गया माघ मेला किस दिन शुरू होता है? तो माघ मेला जो शुरू होता है दोस्तों ये आप सभी लोगों को पता है। पहला लिखा गया ऑप्शन मकर संक्रांति, दूसरा लिखा गया बसंत पंचमी और तीसरा लिखा गया महाशिवरात्रि और चौथा क्या लिखा गया अक्षय तृतीया। तो ये जो हमारा कब होता है? कब होता है? मकर संक्रांति को। मकर संक्रांति मकर संक्रांति को होता है। चलिए अगला जो क्वेश्चन हमारा है, कभी संत कबीर का जन्म और पालन पोषण किस शहर में हुआ था? ये जो क्वेश्चन आपसे पूछा गया था 27 जनवरी 2019 शिफ्ट नंबर टू में पूछा गया था। इस क्वेश्चन पे आप लोग ध्यान दीजिएगा। इस क्वेश्चन पे क्या करना है आपको ध्यान देना है। तो जो लिखा गया है पहला ऑप्शन कानपुर, दूसरा लिखा गया मथुरा, तीसरा लिखा गया बनारस और चौथा जो लिखा गया अयोध्या। चलिए इसमें आप लोग कमेंट करके बताएंगे कि कभी संत कबीर का जन्म और पालन पोषण किस शहर में हुआ था। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये पेपर में आपका आने वाला क्वेश्चन है। तो इसमें जो ऑप्शन हमारा सही होगा वो होगा ऑप्शन नंबर थ्री, मींस कहां पे हुआ था?
बनारस में हुआ था। चलिए अगले क्वेश्चन पे हम आते हैं। कहां पे हम आते हैं? अगले क्वेश्चन पे हम आते हैं। तो अगला जो क्वेश्चन हमारा दिया गया है, लखनऊ घराने की नींव उस्ताद रखी थी, मतलब लखनऊ घराने की जो नींव किस उस्ताद ने रखी थी? यह भी क्वेश्चन आपका 27 जनवरी 2019 शिफ्ट नंबर 2 में पूछा गया था। पहला जो ऑप्शन है बड़े गुलाम अली खान, दूसरा दिखा, लिखा गया है बक्सू खाना, तीसरा लिखा है बिस्मिल्लाह खान और चौथा लिखा गया है अमजद आल खान। तो इसमें जो ऑप्शन हमारा सही होगा दूसरा होगा, क्या लिखा गया है? बक्सू खान। चलिए अगला जो क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश पुलिस के आधिकारिक ध्वज के दो रंग होते हैं। चलिए ये तो मुझे उम्मीद है दोस्तों कि आप सभी लोगों को पता होगा कि उत्तर प्रदेश के जो आधिकारिक ध्वज के दो रंग होते हैं, कौन से होते हैं? लाल और नीला होता है। तो इसमें जो ऑप्शन दिया गया पहला हरा, दूसरा नीला, तीसरा पीला और चौथा दिया गया है नारंगी। तो इसमें जो ऑप्शन हमारा सही होगा नीला। कौन सा सही होगा? नीला सही होगा। चलिए अगले क्वेश्चन पे हम आते हैं। एक चीज मैं आपको बताना चाहूंगा दोस्तों, जितने भी क्वेश्चन ये कराए जा रहे हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इन सभी क्वेश्चन को आप लोग बहुत ही शिद्दत से पढ़िएगा, पूरा ध्यान दीजिएगा। मैं आपको रियलिटी बताऊं, जितनी भी चीजें आपको पढ़ाई जा रही हैं UP-SPECIAL में यहां से ज्यादा कुछ नहीं आना है, ये मैं आपको 100% दावे के साथ कहता हूं। चलिए अगला लिखा गया है, अमीर खुसरो की कविता छाप तिलक सब छीनी किस भाषा में है? लिखा गया है अमीर खुसरो की कविता छाप तिलक सब छीनी किस भाषा में है? तो यहाँ पे जो हमारा ऑप्शन दिया गया भोजपुरी, खड़ी बोली, ब्रज भाषा और उर्दू। ये जो क्वेश्चन हमारा है 27 जनवरी 2019 शिफ्ट नंबर 2 में पूछा गया था। तो चलिए आप लोग इसमें कमेंट करके बताएंगे इसमें जो ऑप्शन हमारा होगा क्या होगा? खड़ी बोली। खड़ी बोली का मतलब समझते हैं ना, जो हम लोग आपस में आम बोलचाल में बोलते हैं, हमारी क्या होती है? खड़ी बोली होती है। चलिए अगले क्वेश्चन पे हम आते हैं। आप लिखा है केंद्रीय विश्वविद्यालय बाबा साहब भीमराव अंबेडकर विश्वविद्यालय विद्या विहार किस शहर में स्थित है? क्वेश्चन पे आप लोग ध्यान दीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका है। ये भी जो क्वेश्चन आपका जनवरी 2019, 2019 में पूछा गया था। इसमें जो पहला ऑप्शन होगा आगरा, दूसरा होगा कानपुर, तीसरा है वाराणसी और चौथा है लखनऊ। तो इसमें जो आंसर हमारा होगा वो कौन सा होगा, आप लोग कमेंट करके बताएंगे। देखिएगा दोबारा इसमें क्या लिखा गया है, आगरा, कानपुर, वाराणसी, लखनऊ। तो इसमें जो आंसर हमारा कौन सा सही होगा, चलिए आप लोग कमेंट करके बताएंगे।
इसमें जो ऑप्शन होगा हमारा कौन सा होगा, आप लोग कमेंट करके बताएं। चलिए अगले क्वेश्चन पे हम आते हैं। यहां पे लिखा गया है उत्तर प्रदेश पुलिस का मुख्यालय कहां स्थित है। ये जो क्वेश्चन आपसे पूछा गया था 28 जनवरी 2019 शिफ्ट नंबर वन के पेपर में। उत्तर प्रदेश पुलिस का मुख्यालय कहां है? पहला जो ऑप्शन दिया गया है बरेली, दूसरा दिया गया प्रयागराज, तीसरा दिया गया है नोएडा और चौथा दिया गया है मेरठ। चलिए आप लोग कमेंट करके बताएंगे इसका जो मुख्यालय है कहां पे है? प्रयागराज में। प्रयागराज का पहले नाम क्या था? इलाहाबाद था ना, अब क्या कर दिया गया? प्रयागराज कर दिया गया है। चलिए यहां पे लिखा गया है बरसाने की होली, बरसाने की होली किसके साथ खेली गई थी? चलिए बहुत ही प्यारा ऑप्शन है, आप लोग ध्यान दीजिएगा। बरसाने की होली किसके साथ खेली गई थी? पहला लिखा गया है टमाटर, दूसरा लिखा गया है दूध, तीसरा लिखा गया पत्थर और चौथा लिखा गया है लाठी। तो चलिए आप लोग कमेंट करके बताएंगे इसमें जो ऑप्शन होता है कौन सा ऑप्शन होता है। यहाँ पे जो ऑप्शन दिया गया है टमाटर, दूध, पत्थर और लाठी। तो जो होली खेली गई थी लाठी से खेली गई थी। चलिए हम अगले क्वेश्चन पे आते हैं। यहाँ पे जो क्वेश्चन हमारा दिया गया है उत्तर प्रदेश में आयोजित कल्पिक मेला किस समुदाय से जुड़ा हुआ है? देखिए कि ध्यान ध्यान से, ये क्वेश्चन हमारा 28 जनवरी 2019 शिफ्ट नंबर वन में पूछा गया था कि क्या क्वेश्चन जो हमारा है उत्तर प्रदेश के आयोजित कंपिक मेला किस समुदाय से जुड़ा होता है। चलिए आप लोग इसका जो है आंसर कमेंट करके बताएंगे कि इसमें जो आंसर होगा जैन, दूसरा होगा सिख, तीसरा होगा ईसाई और चौथा होगा बौद्ध। तो कौन सा होगा इसमें? जैन होगा। मीन्स आंसर नंबर हमारा ये सही होगा। दोस्तों फिर मैं आपसे बता रहा हूं कि जितने भी आपके क्वेश्चन हैं आपके पेपर के व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं UP-SPECIAL के हिसाब से। चलिए यहां पे हम आते हैं, यहां पे लिखा गया है भारत में कथक नृत्य के या की प्रतिपादक थे। भारत में जो कथक नृत्य था उसके प्रतिपादक कौन थे? ये भी क्वेश्चन आपका 28 जनवरी 2019 शिफ्ट नंबर वन में पूछा गया था। तो पहला क्वेश्चन इसमें जो ऑप्शन दिया गया सोनल मानसिंह, दूसरा दिया गया मल्लिका साराभाई, तीसरा दिया गया पंडित बिरजू महाराज और चौथा दिया गया उदय शंकर। तो इसमें जो हमारा ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर थ्री पंडित बिरजू महाराज। चलिए अगले क्वेश्चन पे हम आते हैं। देखिए दोस्तों एक चीज मैं आपको बताऊं, यहां पे एक चीज जो लिखा गया है और आप लोग ध्यान दीजिएगा, जितना बड़ा संघर्ष होगा, क्या लिखा गया है, जितना बड़ा संघर्ष होगा जीत उतनी ही शानदार होगी। तो दोस्तों जितना ज्यादा संघर्ष आपके जीवन में होगा जीत उतने ज्यादा क्या होगा आपके लिए जो है शानदार होगा। तो कभी भी आप जो इस संघर्ष से हारिए मत, लड़ते रहिए, जीत आपका जब भी होगा तो बहुत ही अच्छा जीत होगा। चलिए अगले क्वेश्चन पे हम आते हैं। यहाँ पे लिखा गया है निम्नलिखित में से क्या उत्तर प्रदेश पुलिस विभाग की चयन प्रक्रिया के चरणों में से एक नहीं?
ये जो क्वेश्चन पूछा गया था 28 जनवरी 2019 शिफ्ट नंबर वन में लिखा गया है। इसमें क्वेश्चन थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा आप लोग। निम्नलिखित में से क्या उत्तर प्रदेश पुलिस विभाग की चयन प्रक्रिया के चरणों में एक नहीं? क्या शारीरिक प्रशिक्षण, शैक्षिक योग्यता, आय आय प्रमाण, आय आय पात्रता, भाषा परीक्षण, इसमें से कौन सा ऐसा है जो आपके उत्तर प्रदेश पुलिस विभाग में प्रक्रिया के चरणों में ऐड नहीं है? तो यही होगा हमारा, क्या होगा? भाषा प्रशिक्षण। भाषा प्रशिक्षण इसमें नहीं होता, बाकी शारीरिक प्रशिक्षण होता है, शैक्षिक योग्यता होता है, आय पात्रता होता है। चलिए अगले क्वेश्चन पे हम आते हैं। यहाँ पर लिखा गया है एक पौराणिक कथा के अनुसार किस देवता ने दशाश्वमेध घाट पर किए जाने वाले दशा दशाश्वमेध यज्ञ के दौरान दस घोड़ों की बलि दी थी? ये क्वेश्चन आपसे 28 जनवरी 2019 शिफ्ट नंबर वन में पूछा गया था। और इसमें जो पहला ऑप्शन होगा भगवान विष्णु, भगवान ब्रह्मा, भगवान शिव, चौथा दिया गया है देवी काली। तो इसमें जो ऑप्शन हमारा होगा भगवान ब्रह्मा। चलिए अगले क्वेश्चन पे हम आते हैं। यहाँ पर लिखा गया है दशा में वाराणसी में गंगा तटवर्ती सुप्रसिद्ध स्थान है। यहाँ पे लिखा गया है क्वेश्चन नंबर 25 में उद्घाटन के बाद लखनऊ के इकाना क्रिकेट स्टेडियम में खेला गया पहला अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैच भारत और किसके बीच में खेला गया था? तो यहां पे लिखा गया option West Indies, Sri Lanka, Australia और इंग्लैंड। एक चीज और मैं आपको बताना चाहूंगा, जो Ekana cricket stadium Ekana cricket stadium को किसने किसने बनवाया था? तो आप सभी लोगों को पता होगा समाजवादी पार्टी के अखिलेश यादव ने बनाया था। किसने बनवाया था? समाजवादी पार्टी के माननीय मुख्यमंत्री अखिलेश यादव ने बनवाया था। और पहला जो इसमें मैच खेला गया था वो ऑप्शन हमारा होगा वेस्ट इंडीज के। कहाँ से? West Indies. चलिए अगला जो क्वेश्चन होगा, वर्ष अठारह सौ सतासी में इलाहाबाद विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? ये जो है 28 जनवरी 2019 में शिफ्ट नंबर टू में क्वेश्चन पूछा गया था कि अठारह सौ सतासी में इलाहाबाद विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी। क्वेश्चन यहाँ पे लिखा गया है जो आंसर डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन ने, जोनाथन डंकन ने, सर विलियम मुयर या चौथा मदन मोहन मालवीय ने। तो इसमें जो ऑप्शन हमारा होगा सर विलियम मुयर ने किया था। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। पहली महिला मुख्यमंत्री वर्ष उन्नीस में नियुक्त की गई थी, जिन्होंने किस भारतीय राज्य सरकार का नेतृत्व किया? ये भी क्वेश्चन जो हमारा पूछा गया था 28 जनवरी 2019 में शिफ्ट नंबर टू में पूछा गया था। तो यहाँ पे पहला जो ऑप्शन है उत्तर प्रदेश, दूसरा है तमिलनाडु, तीसरा है पश्चिम बंगाल और चौथा है असम। तो इसमें जो होगा हमारा क्या होगा? Uttar Pradesh, means answer number हमारा ये सही होगा। चलिए अगले क्वेश्चन पे हम आते हैं। यहाँ पे लिखा गया है देखिए सुचेता कृपलानी वह भारत की पहली महिला, कौन? सुचेता कृपलानी वह भारत की पहली महिला मुख्यमंत्री थी जिन्होंने उन्नीस से उन्नीस सौ सड़सठ तक उत्तर प्रदेश की मुख्य के रूप में कार्य किया। तो आप लोग देखिएगा यहाँ पे जो आप क्या है कि जो सुचेता कृपलानी वह भारत की पहली मुख्यमंत्री थी जिन्होंने उन्नीस से लेके और उन्नीस सौ सड़सठ तक उत्तर प्रदेश सरकार की प्रमुख के रूप में कार्य किया। मतलब इन्होंने तिरसठ से लेके सड़सठ तक चार साल तक इन्होंने काम किया। चलिए अगला जो क्वेश्चन हमारा होगा, यहाँ पर लिखा गया है वर्ष 2017 में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री में कौन चुने गए थे? चलिए तो भाई सबको याद होगा क्योंकि बहुत रिसेंटली है। यहाँ पर लिखा गया है, ये जो क्वेश्चन हमारा पूछा गया था 28 जनवरी 2019 शिफ्ट नंबर टू में, वर्ष 2017 में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन चुने गए थे? तो यह तो आपको पता ही होगा। पहला लिखा होगा गोविंद बल्लभ पंत, दूसरा लिखा है योगी आदित्यनाथ, तीसरा लिखा गया अखिलेश यादव और चौथा लिखा गया है मायावती। देखिए ये लोग तो मुख्यमंत्री रह चुके हैं ना, मायावती, अखिलेश यादव और योगी आदित्यनाथ जी। तो इसमें जो ऑप्शन पूछा गया कि दो हज़ार 2017 में, तो 2017 में जो चुनाव हुआ था उसमें जो मुख्यमंत्री रहे कौन थे? योगी आदित्यनाथ थे और हैं भी प्रेजेंट टाइम में। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से उत्तर प्रदेश का राज्य पक्षी कौन सा है? निम्नलिखित में से उत्तर प्रदेश राज्य पक्षी कौन सा है? ये जो हमारा 28 जनवरी 2019 शिफ्ट नंबर टू में पूछा गया था। पहला जो ऑप्शन दिया गया है तोता, दूसरा है गरुड़, तीसरा है रामचिरैया और चौथा है सरस। चलिए आप लोग कमेंट करके बताएंगे इसमें जो हमारा आंसर होगा वो कौन सा होगा। इसमें जो हमारा आंसर होगा आप लोग कमेंट करके बताएंगे। आंसर हमारा जो सही होगा कौन सा सही होगा आप लोग कमेंट करके बताएंगे। जो आंसर सही क्या होगा? फोर मीन्स क्या होगा इसमें? सारस होगा। क्या होगा? सारस होगा। अब देखिए यहाँ पे हम आते हैं, सबसे पहले हम बात करते हैं कि राजकीय पशु स्वैल्ब डीलर बारहसिंघा, राजकीय वृक्ष जो हमारा होता अशोक होता है, राष्ट्रीय पक्षी जो होता है श्रेष्ठ क्रेन होता है, राष्ट्रीय पुष्प क्या होता है प्लास होता है। और एक चीज आपको और जानना होगा, राष्ट्रीय गीत जो होता है उत्तर प्रदेश समेटता खुद को। राष्ट्रीय जो गीत होता क्या होता है? उत्तर प्रदेश समेटता खुद को। इतिहास के पन्नों में राज्य खेल जो होता है फील्ड हॉकी होता है और राज्य नृत्य जो होता है क्या होता है? कथक होता है। चलिए अगले क्वेश्चन पे हम आते हैं। यहाँ पे लिखा गया है वर्ष 1937 से 1950 तक उत्तर प्रदेश को किस नाम से जाना जाता है? क्या लिखा गया है? वर्ष 1937 से 1950 तक उत्तर प्रदेश को किस नाम से जाना जाता है? तो इसमें जो हमारा आंसर होगा वो होगा सॉरी, ये जो क्वेश्चन हमारा पूछा गया है 28 जनवरी 2019 शिफ्ट नंबर टू में पूछा गया है। क्वेश्चन जो दिया गया है इसमें तो सॉरी जो ऑप्शन दिया गया उत्तरा, संयुक्त प्रांत, उत्तर प्रांत, रामकृष्ण प्रदेश। तो इसमें जो आंसर हमारा सही होगा संयुक्त प्रांत होगा। क्या होगा? संयुक्त प्रांत होगा। चलिए अगले क्वेश्चन पे हम आते हैं। लिखा गया है उत्तर प्रदेश के किस शहर में भगवान शिव के सम्मान में कैलाश मेला आयोजित किया जाता है? पहला ऑप्शन जो दिया गया आगरा, दूसरा वाराणसी, तीसरा कानपुर और चौथा लखनऊ। ये जो क्वेश्चन हमारा 28 जनवरी 2019 में पूछा गया था। इसमें जो हमारा आंसर होगा वो क्या होगा? आगरा। कहां पे होता है? आगरा में होता है। चलिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा उत्तर प्रदेश की सबसे लंबी नहर है? ये जो क्वेश्चन आपसे पूछा गया था 28 जनवरी 2019 शिफ्ट नंबर टू में पूछा गया था। तो ये तो क्वेश्चन मुझे लगता है कि सबको पता होगा। पहला लिखा गया है आगरा नहर, दूसरा शारदा नहर, तीसरा ऊपरी गंगा नहर और चौथा जो दिया गया निचली गंगा नहर। तो इसमें जो ऑप्शन हमारा होगा शारदा नहर। कौन सा होगा? शारदा नहर होगा। ऑप्शन नंबर टू हमारा सही होगा। चलिए अगले क्वेश्चन पे हम चलते हैं। यहाँ पर लिखा गया सरदार वल्लभ भाई पटेल कृषि और प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय भारत के उत्तर प्रदेश राज्य के एक कृषि विश्वविद्यालय। ये जो हमारा क्वेश्चन है उन्नीस ये जो है जून 2018 शिफ्ट वन में पूछा गया था। यहां पर लिखा गया लखनऊ, पंतनगर, मेरठ, सहारनपुर। तो आप लोग कमेंट करके बताएंगे इसमें जो हमारा ऑप्शन होगा क्या होगा? मेरठ होगा। क्या होगा? मेरठ होगा। मीन्स ऑप्शन नंबर थ्री हमारा सही है। अगला जो क्वेश्चन हमारा यहाँ पर लिखा गया मुरादाबाद किस काम के लिए प्रसिद्ध है और दुनिया भर में हस्तकला उद्योग में खुद के लिए एक जगह बना चुका है? ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया, थोड़ा सा ध्यान देंगे। 19 जून 2018 शिफ्ट नंबर वन में पूछा गया था। तो इसमें लिखा गया तांबा, पीतल, हीरा और इस्पात। ये भी मुझे लगता है बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आप सभी लोगों को पता होगा। तो इसमें जो लिखा गया है क्या लिखा गया है? पीतल। मीन्स आंसर नंबर टू हमारा सही होगा। चलिए दोस्तों हम अगले क्वेश्चन पे आते हैं। यहाँ पे लिखा गया है गुलाबी गैंग के संस्थापक जो उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश आधारित सामाजिक संगठन है जो महिला कल्याण और सशक्ति के लिए काम करता है। चलिए इसमें जो लिखा गया पहला संगीता पाल देवी, दूसरा लिखा गया संपत पाल देवी, तीसरा लिखा गया शीला पाल देवी और चौथा लिखा गया मिसी चौधरी। तो इसमें जो आंसर होगा Sampat Pal Devi, means answer number two हमारा सही होगा। चलिए हम अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। यहाँ पर लिखा गया है निम्नलिखित में से किस जिले को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र एनसीआर के तेईसवें जिले के रूप में शामिल किया गया है? ये भी जो क्वेश्चन आपसे पूछा गया था 19 जून 2018 शिफ्ट नंबर वन में पूछा गया था। तो पहला लिखा गया है सालमी, दूसरा लिखा गया अलीगढ़, तीसरा लिखा गया आगरा और चौथा लिखा गया मथुरा। तो आप लोग कमेंट करके बताएंगे इसमें जो हमारा ऑप्शन होगा कौन सा होगा, वो होगा शामली। क्या होगा? शामली मीन्स आंसर नंबर वन सही होगा। चलिए अगले क्वेश्चन पे हम देखिए यहाँ पे लिखा गया है राष्ट्रीय राजधानी। देखिए सबसे पहले मैं एक चीज बताना चाहूंगा आपको, राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र एनसीआर उत्तर प्रदेश के जिले आठ कौन कौन से हैं इसमें जो राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र एनसीआर में आते हैं उत्तर प्रदेश के जिले, वो आठ होते हैं। कौन कौन सा? मेरठ होता है, गाजियाबाद, गौतम बुद्ध नगर, बुलंदशहर, हापुड़, बागपत, मुजफ्फरनगर और कौन से होते हैं?
शामली होते हैं। तो इसमें से कोई भी दिया होगा तो वही सही होगा, ठीक है। लेकिन क्या दिया गया था इसमें? शामली दिया गया था, इसलिए ऑप्शन हमारा क्या होगा सही, इसमें शामली होगा। चलिए अगले क्वेश्चन पे हम आते हैं। यहाँ पे लिखा गया है निम्नलिखित में से कौन सा देश भारतीय राज्य उत्तर प्रदेश के साथ अपनी सीमाओं को साझा करता है? यह भी क्वेश्चन आपका बहुत इंपॉर्टेंट है, जून 2018 शिफ्ट नंबर वन में पूछा गया था। आप लोग कमेंट करके बताएंगे। पहला लिखा गया चीन, दूसरा लिखा गया भूटान, तीसरा लिखा गया नेपाल और चौथा लिखा गया बांग्लादेश। तो इसमें जो ऑप्शन हमारा सही होगा कौन सा होगा? नेपाल होगा। क्या होगा? नेपाल होगा, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे हम आते हैं। अगला जो क्वेश्चन हमारा यहाँ पे दिया गया है, आपके बगल में बाराबंकी है ना, लखनऊ के बगल में ही बाराबंकी है। कहां पर है? लखनऊ के बगल में ही बाराबंकी है। तो यहां पर लिखा गया है बाराबंकी में देवा मेला प्रत्येक वर्ष हिंदू कैलेंडर के कार्तिक महीने में प्रसिद्ध सूफी संत के वार्षिक उर्स के अवसर पर आयोजित किया जाता है। यह क्वेश्चन आपसे दो हजार दो, उन्नीस जून 2018 शिफ्ट नंबर वन में पूछा गया था। जो पहला ऑप्शन दिया गया है निजामुद्दीन औलिया, दूसरा दिया गया वारिस अली शाह, तीसरा दिया गया मोई मोइजुद्दीन चिश्ती और चौथा दिया गया सलीम चिश्ती। तो इसमें जो ऑप्शन हमारा होगा वारिस अली शाह होगा। क्या होगा ऑप्शन इसमें हमारा? वारिस अली शाह होगा। ये भी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट ऑप्शन है, आप लोग ध्यान दीजिएगा। चलिए अगले क्वेश्चन पे हम आते हैं। उत्तर प्रदेश में वर्षा ऋतु में निम्नलिखित में से कौन सा गीत गाया जाता है? उत्तर प्रदेश जहां पे आप लोग रहते हैं, निवास करते हैं, मीन्स उत्तर प्रदेश में वर्षा में किस गीत को गाया जाता है? आप सभी लोगों को पता होगा ना। ऑप्शन नंबर जो फर्स्ट दिया गया बिरहा, दूसरा रसिया, तीसरा चैती और चौथा क्या होता है कजरी। तो इसमें जो गाया जाता है कौन सा गीत? कजरी गीत गाया जाता है। मीन्स आंसर नंबर चार सही होगा। अगले क्वेश्चन पे हम आते हैं। उर्दू कविता में फिराक गोरखपुरी के नाम से किसे जाना जाता है? देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस बार पेपर में आने वाला क्वेश्चन है, आप लोग नोट कर लीजिए। ये जो है जून 19 जून 2018 शिफ्ट नंबर वन में पूछा गया था। इसमें जो आपका ऑप्शन दिया गया पहला द्वारिका प्रसाद, दूसरा लिखा गया है बिशन नारायण, तीसरा लिखा गया रघुपति सहाय और चौथा लिखा गया है नवल किशोर। तो इसमें जो ऑप्शन हमारा होगा थ्री होगा, रघुपति सहाय। कौन सा होगा? रघुपति सहाय होगा। चलिए अगले क्वेश्चन पे हम आते हैं। यहाँ पे लिखा गया है राजा हर्षवर्धन ने ज्ञान का एक विशाल केंद्र स्थापित किया था जिसे भद्र विहार कहा जाता है। ये भी पेपर, ये भी क्वेश्चन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। 19 जून 2018 शिफ्ट नंबर वन में पूछा गया था। यहाँ पे जो ऑप्शन दिया गया फर्स्ट मथुरा, दूसरा काशी, तीसरा कन्नौज और चौथा क्या दिया गया है हरिद्वार दिया गया। तो आप लोग कमेंट करके बताएंगे इसमें जो हमारा आंसर सही होगा वो आंसर सही क्या है, थ्री मीन्स क्या होगा, कन्नौज होगा। चलिए आप लोग थोड़ा सा तेजी बढ़ाए रहे, सारे क्वेश्चन जल्दी जल्दी हमें करना है। और मैं आपको रिलेटिव बताऊं बताता हूं, UP SPECIAL से जितने भी क्वेश्चन आपके प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं सारे क्वेश्चन आपको मैं कराऊंगा। और यदि आपने ये सारे क्वेश्चन कर लिए UP SPECIAL में, यहां से ज्यादा कुछ नहीं आना है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। आप लिखा गया है प्राचीन भारत में।
जन्म जम जमदग्नि ऋषि का आश्रम जमानियों में था, जो वर्तमान उत्तर प्रदेश के किस जिले में स्थित है? यह भी हमारा 19 जून 2018 शिफ्ट नंबर वन में पूछा गया था। पहला लिखा गया है कानपुर, दूसरा गाजीपुर, तीसरा वाराणसी और चौथा लिखा गया है सीतापुर। तो ये कहाँ पे होगा आपका? गाजीपुर। गाजीपुर कहाँ पे है? आजमगढ़ के बगल में है। चलिए अगला क्वेश्चन जो हमारा होगा, छठी शताब्दी ईसा पूर्व के दौरान उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित में से किस क्षेत्र को चेदी के नाम से जाना जाता है? ये क्वेश्चन आपसे 19 जून 2018 शिफ्ट नंबर वन में पूछा गया था। चलिए आप लोग जल्दी जल्दी कमेंट करके बताएंगे इसमें जो हमारा आंसर होगा कौन सा सही होगा। पहला जो लिखा गया बुंदेलखंड, दूसरा लिखा गया अवध, तीसरा लिखा गया अंग और चौथा लिखा गया है अवंती। तो इसमें जो आंसर हमारा सही होगा, आंसर क्या सही होगा? बुंदेलखंड, मीन्स आंसर नंबर ये हमारा इसमें सही है। चलिए हम अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। यहाँ पे हम आते हैं, यहाँ पे लिखा गया, देखिए एक चीज मैं आपको बताना चाहूंगा कि सबसे पहले हम बात करते हैं बुंदेलखंड क्षेत्र। अगला जो हमारा क्वेश्चन लिखा गया है यहाँ पे थोड़ा सा आप ध्यान दीजिएगा, निम्नलिखित में से कौन सा जिला उत्तर प्रदेश के बुलंदखंड क्षेत्र से संबंधित है? यहाँ पे जो क्वेश्चन हमारा लिखा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा जिला उत्तर प्रदेश के बुंदेलखंड क्षेत्र से संबंधित है? जो इसमें आंसर दिया गया फतेहपुर, सोनभद्र, महोबा, श्रावस्ती। आप लोग कमेंट करके बताएंगे इसमें जो हमारा ऑप्शन होगा क्या होगा? महोबा होगा। क्या होगा? महोबा होगा। चलिए आगे आगे हम बात करते हैं यहाँ पे, तो सबसे पहले आप लोग ध्यान दीजिएगा कि यहाँ पे जो लिखा गया है बुंदेलखंड क्षेत्र में, जो बुंदेलखंड क्षेत्र होता है उसमें क्या क्या आता है? उत्तर प्रदेश के जालौन, झांसी, ललितपुर, चित्रकूट, हमीरपुर, बादा और महोबा तथा मध्य प्रदेश सागर, दमोह, टीकमगढ़, छतरपुर, पन्ना, दतिया के अलावा भिंड जिले की लहार और ग्वालियर जिले की मंडेर तहसीलें तथा रायसेन और विदिशा जिले का कुछ भाग भी शामिल है। तो इसमें इन सब चीजों में क्या किया, किया गया है, शामिल किया गया है। अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर लिखा गया है उत्तर प्रदेश का क्षेत्रफल देश के कुल क्षेत्रफल का लगभग कितना है? लिखा गया है क्वेश्चन आपका, उत्तर प्रदेश का क्षेत्रफल देश के कुल क्षेत्रफल का लगभग कितना है? ये 19 जून 2018 शिफ्ट नंबर टू में पूछा गया था। तो इसमें लिखा गया है 13.5 परसेंट, नौ दशमलव चार परसेंट, आठ दशमलव चार परसेंट और चौथा जो लिखा गया है सात दशमलव तीन परसेंट। तो यहाँ पे जो हमारा ऑप्शन, जो हमारा आंसर सही होगा वो कितना होगा? सेवन पॉइंट थ्री परसेंट। क्या लिखा जाएगा? Seven point three percent means answer number हमारा इसमें जो सही होगा चौथा सही होगा। और एक चीज आप जाने यहाँ पे जो लिखा गया है थोड़ा सा आप लोग ध्यान दीजिएगा, जिले उत्तर प्रदेश में जो जिले हैं कितने हैं? पचहत्तर जिले हैं। कितने जिले हैं? पचहत्तर जिले हैं। और मंडल कितने हैं, सॉरी संभाग कितने हैं? चार। मंडल कितने हैं? अट्ठारह। और उत्तर प्रदेश की जो जनसंख्या है कितनी है? उन्नीस अट्ठान सॉरी उन्नीस अट्ठान बारह तीन फोर वन, मीन्स कह सकते हैं one nine nine eight one two three four one, ये हमारी क्या है? जनसंख्या है। उसके बाद देखिए यहाँ लिखा गया है, सबसे पहले हम बात करते हैं क्षेत्रफल जो इसका है कितना है? दो लाख अड़तीस हजार पाँच सौ छब्बीस वर्ग किलोमीटर। उत्तर प्रदेश का आकांक्षीय अक्षांशीय विस्तार जो दिया गया है twenty three degree twenty three degree fifty two उत्तरी अक्षांश से तीस डिग्री ट्वेंटी फोर उत्तरी अक्षांश तक तथा सतहत्तर डिग्री जीरो पॉइंट फाइव उत्तरी प्रदेश देशांतर से चौरासी डिग्री अड़तीस पूर्वी देशांतर तक है। पूर्व से पश्चिम तक इसकी लंबाई कितनी है? पूरब से जो पश्चिम की तक की लंबाई इसकी है 450 किलोमीटर है तथा उत्तर प्रदेश से दक्षिण तक इसकी जो लंबाई होगी कितनी होगी? 240 होगी। तो आप एक बार दोबारा ध्यान दीजिएगा, पूरब से पश्चिम तक इसकी जो लंबाई होगी कितनी होगी? 650 किलोमीटर और उत्तर से दक्षिण तक की जो इसकी लंबाई होगी 240 किलोमीटर तक होगी। चलिए अगले क्वेश्चन पे हम आते हैं। यहाँ लिखा गया है छठवीं शताब्दी में ईसा पूर्व मथुरा की राजधानी बन गया। जो छठी शताब्दी ईसा पूर्व मथुरा को जो राजधानी बन गया था वो क्या था? ये जो है 19 जून 2018 शिफ्ट नंबर वन में पूछा गया था। पहला लिखा गया अंग, दूसरा लिखा गया सुर सुरसेन, तीसरा लिखा गया मत्स्य और चौथा लिखा गया है, चौथा क्या लिखा गया है? पंचाल। क्या लिखा गया है? पंचाल। तो इसमें जो हमारा ऑप्शन सही होगा वो ऑप्शन हमारा क्या सही होगा? सूरसेन। क्या होगा? सूरसेन मीन्स आंसर नंबर हमारा थ्री सही है। इसमें जो आंसर हमारा थोड़ा सा जो इसमें टाइप करने में दिक्कत हो गया होगा, one two three four five करके। चलिए अगला क्वेश्चन जो हमारा होगा, उत्तर प्रदेश दैनिक समाचार पत्र हिंदुस्तान अठारह सौ सत्तासी के संपादक कौन थे? ये 19 जून 2018 शिफ्ट नंबर टू में पूछा गया था। फर्स्ट जो हमारा होगा महावीर प्रसाद द्विवेदी, दूसरा होगा प्रदुम लाल पुन्ना लाल बख्शी, तीसरा लिखा गया मदन मोहन मालवीय, चौथा लिखा गया भारतेंदु हरिश्चंद्र। तो इसमें जो हमारा ऑप्शन सही होगा वो होगा थ्री, मदन मोहन मालवीय। यहाँ पे लिखा गया मदन मोहन मालवीय लिखा गया। चलिए दोस्तों हम अगले क्वेश्चन पे आते हैं। उत्तर प्रदेश में सभी आधिकारिक कार्यों में हिंदी का उपयोग करने के लिए किस वर्ष इसे कानूनी रूप से वैधकारी बना दिया गया था? ये क्वेश्चन पूछा गया था 19 जून 2018 शिफ्ट नंबर टू के। तो इसमें जो ऑप्शन दिया गया है उन्नीस सौ सैंतालीस, उन्नीस सौ इक्यावन, उन्नीस सौ अड़सठ और उन्नीस सौ सतहत्तर। तो इसमें कब बना दिया गया था? उन्नीस सौ इक्यावन में, मतलब देश आजाद होने के बाद ही बनाया गया था। चलिए अगला हमारा यहाँ पे लिखा गया है, फैजाबाद के एक प्रमुख संगीतकार थे जिन्होंने शास्त्रीय संगीत में टप्पा शैली विकसित की थी? ये जो हमारा 19 जून 2018 सितंबर 2 के क्वेश्चन में आ, पेपर में आया था। पहला लिखा गया मुस्तारी बाई, दूसरा लिखा गया खुशी महाराज, तीसरा लिखा गया मेहदी खान और चौथा लिखा गया है मियां गुलाब नबी सोरी। तो इसमें जो ऑप्शन हमारा होगा मियां गुलाब नबी सोरी होगा, ऑप्शन नंबर फोर हमारा सही होगा। चलिए अगले क्वेश्चन पे हम आते हैं। यहाँ पर लिखा गया निम्नलिखित में से कौन सा बुंदेलखंड का एक लोकप्रिय गीत है? देखिए दोस्त, ये भी क्वेश्चन आपसे पूछा गया था कब? उन्नीस जून 2018 सितंबर टू में। क्या कि निम्नलिखित में से क्या लिखा गया था, निम्नलिखित में से कौन सा बुंदेलखंड का एक लोक लोकप्रिय लोकगीत है? पहला बिरहा, मतलब बिरहा, आलास, रस, रसिया और लंगोरिया। तो इसमें जो ऑप्शन हमारा सही होगा कौन सा होगा? आल्हा होगा। कौन सा होगा? आल्हा होगा। चलिए हम Chandra IAS से जुड़ने के लिए आप सभी लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी लोग इस सेशन को ज्यादा से ज्यादा लोगों को शेयर करें, सब्सक्राइब करें और आगे की वीडियो आप लोग देखते रहें। आपको पर डे यहां से 50 क्वेश्चन UP-SPECIAL से कराए जाएंगे जो आपके पेपर के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होंगे। जय हिंद, जय भारत।